हमने पिछले वीडियो में द्विघाती बहुपद का व्यापक रूप पढ़ा। चलिए अब उस पर आधारित NCERT एक्सरसाइज का 2.2 का प्रश्न दो हल करते हैं। यहाँ हमने एक द्विघात बहुपद के शून्यकों का योग चार और गुणनफल एक दिया हुआ है और हमें द्विघात बहुपद निकालना है। तो चलिए मान लेते हैं कि वह द्विघात बहुपद a x square plus b x plus c है जिसके शून्यक अल्फा और बीटा है। अब चूंकि हमें शून्यकों का योग चार दिया है तो हम अल्फा प्लस बीटा बराबर चार लिख सकते हैं। इसी प्रकार गुणनफल एक दिया हुआ है तो हम अल्फा इंटू बीटा बराबर एक लिख सकते हैं। अब हमें पता है कि द्विघात बहुपद के शून्यकों का योग माइनस बी बाई ए होता है और शून्यकों का गुणनफल सी बाई ए होता है। तो यहाँ से हमें फोर बराबर माइनस बी बाई ए मिल जाएगा और वन बराबर सी बाई ए मिल जाएगा। अब यहाँ से हमें ए, बी और सी का मान निकालना है। अगर ए बराबर वन है तो बी बराबर माइनस फोर हो जाएगा और सी बराबर वन हो जाएगा। तो इस प्रकार हमें ए बराबर वन, बी बराबर माइनस फोर और सी बराबर वन मिल जाएगा। अब ए, बी और सी का मान px में रखने पर हमें x square minus four x plus one मिल जाएगा, जो एक द्विघात बहुपद है। अब इस हल को अपनी कॉपी में लिख लीजिए। धन्यवाद।